हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं unicast, Multicast और broadcast के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो unicast, Multicast और broadcast क्या है? तो unicast, Multicast और broadcast जो है एक टर्म है जो नॉर्मली यूज़ की जाती है कि हम एक बारी में कितनी डिवाइस को डाटा सेंड कर रहे हैं, मतलब कि हम एक बारी में कितनी डिवाइस को हम पैकेट सेंड कर रहे हैं। तो ये तीन टर्म नॉर्मली यूज़ की जाती है। Unicast मतलब हम एक बारी में एक डिवाइस को डाटा सेंड कर रहे हैं। तो unicast, यूनि का मतलब क्या होता है? यूनि का मतलब होता है वन, और मल्टी का मतलब होता है बहुत सारे, और ब्रॉड का मतलब होता है सभी को। और कास्ट का यहाँ से मतलब हो गया कि हम कितनी डिवाइस को हम डाटा सेंड कर रहे हैं, कितनी डिवाइस को हम डाटा कास्ट कर रहे हैं। Unicast में क्या होता है? इसमें होता है वन टू वन, मतलब कि हम एक बारी में एक डिवाइस को डाटा कास्ट कर रहे हैं, एक बारी में डाटा जो है सेंड कर रहे हैं। तो वन टू वन यहाँ पे कम्युनिकेशन होता है। तो जब भी वन टू वन कम्युनिकेशन होता है तो उसे हम बोलते हैं यहाँ पे यूनिकास्टिंग हो रही है, यानी कि यहाँ पे unicast हो रहा है। और ऐसी ही Multicast में होता है। Multicast में क्या होता है? One to many. One to many का मतलब क्या होगा कि सपोज एक नेटवर्क है, एक ये नेटवर्क है, तो इस नेटवर्क के अंदर यहाँ पे ये Switch है और इससे कुछ डिवाइसेस यहाँ पे कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पे इसमें क्या होता है वन टू मैनी, यानी कि एक नेटवर्क के अंदर एक पर्टिकुलर ग्रुप को वहाँ पे हम इन्फॉर्मेशन भेजते हैं। आ, मतलब कि हम एक नेटवर्क क्रिएट करा, उस पूरे नेटवर्क में सभी को ना भेज के कुछ पर्टिकुलर लोगों को भेज रहे हैं, कुछ पर्टिकुलर डिवाइसेस को वहाँ पे हम भेज रहे हैं। तो वहाँ पे ही हम बोलते हैं वहाँ पे मल्टीकास्टिंग हो रही है। तो ये मल्टीकास्टिंग कैसे होती है? मल्टीकास्टिंग नॉर्मली जब भी हम इन्फॉर्मेशन पूरे नेटवर्क पर अगर हम भेजते हैं तो बीच में जो है कुछ फिल्टर लगा के हम जो है एड्रेस को फिल्टर करके भेजते हैं कि हमें सिर्फ इन लोगों को ही हमें वो मैसेज भेजना है, या फिर यही लोग जो है वो मैसेज को मतलब वो इन्फॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं, जो पैकेट जो भेज रहे हैं या पैकेट जो है वो यही लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो वहाँ पर हम बोलते हैं मल्टीकास्टिंग हो रही है। और फिर एक आता है हमारा broadcast. Broadcast में क्या होता है? Broadcast में हम वन टू ऑल, यानी कि जो पैकेट जा रहे हैं वो बिना फिल्टर के सभी पे जा रहे हैं, मतलब पूरे नेटवर्क पर सभी पे बिना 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 किसी फिल्ट्रेशन के जा रहे हैं। जैसे कि टीवी के अंदर होता है। तो टीवी नेटवर्क में क्या होता है कि सपोज टीवी टीवी का एक चैनल है, सपोज सोनी चैनल है, सोनी पे एक टीवी सीरियल आ रहा है क्राइम पेट्रोल, सपोज करो। तो उसमें क्या है कि वो जो जो टीवी है वो broadcast हो रहा है, कि ऐसा नहीं होगा कि टीवी वो जो जो वो सीरियल आ रहा है वो एक बंदे को अलग आएगा या दूसरे बंदे को वो नहीं आएगा, दूसरे बंदे को एक अलग सीरियल आएगा। तो टीवी पे जो होता है वो हमेशा broadcast होता है। ऐसी रेडियो पे होता है। रेडियो पे क्या होता है? रेडियो पे भी हमेशा broadcast होता है, जो उसके नेटवर्क से कनेक्टेड है वो उन सभी को वो सेम आएगा, ठीक है ना। वहाँ पे कोई फिल्टर नहीं है बीच में कि इस पर जाना चाहिए इस पर नहीं जाना चाहिए, बीच में ऐसा कोई मतलब एड्रेस का कोई फिल्टरेशन नहीं है। तो यहाँ पे तीन टर्म यहाँ पे ये हैं, unicast, Multicast, broadcast. ये कम्युनिकेशन का ही पार्ट है ये नेटवर्क के ऊपर। तो सिंपल एक टर्म है जो नॉर्मली यूज़ करते हैं लोग। यूनिकास्टिंग हो रही है, मल्टीकास्टिंग हो रही है, ब्रॉडकास्टिंग हो रही है। आपने कई बार ब्रॉडकास्टिंग आपने सुना होगा और टीवी चैनल्स पर आपने सुना होगा, न्यूज़ के ऊपर कि broadcast हो गया, या फिर कई बार आपने पिक्चर में भी देखा होगा। तो broadcast का यही वर्ड होता है कि यहाँ पे क्या होता है, broadcast कर देते हैं, जो पूरे नेटवर्क पर होते हैं उन सभी को वो broadcast होता है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा और समझ लेते हैं इसको डायग्राम के थ्रू। तो यहाँ पे unicast में क्या होता है, वन टू वन कम्युनिकेशन होता है। तो ये एक सपोज एक नेटवर्क है, इस नेटवर्क के ऊपर unicast हो रहा है, यानी कि एक डिवाइस जो है एक डिवाइस यहाँ पे कम्युनिकेट कर रही है। तो आप ये डायग्राम है, ये आप डायग्राम एग्जाम में बना सकते हैं। इस तरह से मैंने मतलब मैंने प्रिपेयर करा जब मैं पढ़ रहा था, तो आप इस तरह से ये डायग्राम आप एग्जाम में जाके बना सकते हैं। यही आजकल ये डायग्राम चल रहे हैं, तो ये डायग्राम बना सकते हैं। और मल्टीकास्टिंग में होता है वन टू मैनी, यानी कि एक पूरे नेटवर्क पर बहुत सारी डिवाइसेस हैं और उन सभी को ना भेज के कुछ पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों को वहाँ पे भेज रहे हैं, तो वहाँ पे होता है मल्टीकास्टिंग। और broadcast में क्या होता है, broadcast में होता है सभी को वहाँ पे मैसेज पहुँचता है, जो सभी लोग होते हैं मतलब उस पर्टिकुलर डाटा को एक्सेस कर सकते हैं, तो बिना किसी फिल्टर, बीच में कोई फिल्टर नहीं होता है, तो दैट इज़ ब्रॉडकास्टिंग। तो चलिए दोस्तों, आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा unicast, multicast और broadcast क्या होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा और से अच्छी तरह समझने की कोशिश करते हैं डायग्राम के थ्रू। तो यहाँ पे सपोज करो कि एक नेटवर्क है, ये एक नेट ये एक नेटवर्क हमने क्रिएट कर रहा है और यहाँ पे ये Switch डिवाइस है, इससे बहुत सारे डिवाइसेस यहाँ पे कनेक्टेड हैं, यहाँ पे मल्टीपल डिवाइसेस यहाँ से कनेक्टेड हैं। और यहाँ पे ही एक ऐसे ही एक अलग नेटवर्क है और यहाँ पे ये Switch डिवाइस है, यहाँ से कुछ डिवाइसेस यहाँ पे कनेक्टेड हैं। और ऐसे ही यहाँ पे कुछ नेटवर्क हैं और यहाँ पे कुछ नेटवर्क नेटवर्क है यहाँ पे, और ये यहाँ पे राउटर है और यहाँ पे ये राउटर से कनेक्टेड है, और ऐसे ही यहाँ पे ये राउटर से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे कुछ तरह से यहाँ पे एक, एक तरह का यहाँ पे इंटरनेट बना हुआ है। तो यहाँ पे कुछ तरह से ये सभी जो डिवाइसेस हैं ये कुछ तरीके से यहाँ पे कनेक्टेड है इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। ये सपोज सपोज एक तरह का एक मतलब एक इंटरनेट है सपोज। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे सपोज हमें unicast का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे एक डिवाइस जो है, सपोज एक नेटवर्क है, तो इस डिवाइस को इससे कम्युनिकेट करना है, तो यहाँ पे ये Switch डिवाइस के थ्रू यहाँ पे यहाँ पे ये unicast हो जाएगा, ठीक है ना। तो unicast में क्या होता है, वन टू वन कम्युनिकेशन होता है। और ऐसे ही unicast में अगर हम चाहें तो दूसरे नेटवर्क पर अगर यहाँ पे कम्युनिकेशन करना है तो यहाँ से ये आईपी एड्रेस के थ्रू यहाँ पे ये यहाँ पे इस डिवाइस से कम्युनिकेट करना है, तो यहाँ पे इस डिवाइस से यहाँ पे ये unicast हो जाएगा, ठीक है ना। तो unicast क्या होता है, यहाँ पे वन टू वन कम्युनिकेशन होता है। और unicast जो है नॉर्मली हम डेली लाइफ में हम बेसिकली हम unicast ही करते हैं। आप व्हाट्सएप पे आप लोगों से बात करते हैं, मतलब वन टू वन कम्युनिकेशन करते हैं, तो वो unicast ही होता है। या टेलीग्राम पे हम बात करते हैं तो वो वन टू वन कम्युनिकेशन ही होता है। या फिर हम किसी को मैसेज भेजते हैं तो वो भी यूनिकास्टिंग ही होती है, unicast कर रहे हैं अभी। या फिर हम कोई वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं तो वो भी unicast होता है। और या कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं तो उसे भी हम unicast ही बोलते हैं। तो unicast जो है हम डेली लाइफ में हम नॉर्मली हम ज़्यादातर यूनिकास्टिंग ही करते हैं। और Multicast क्या होता है, Multicast जैसे मैंने आपको बताया था कि Multicast में सपोज एक डिवाइस है, इसे इस मतलब एक पर्टिकुलर नेटवर्क है, इसमें ये डिवाइस है, इसको इन पर्टिकुलर ये पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन भेजनी है या इन इन पर्टिकुलर लोगों को यहाँ से ये इन्फॉर्मेशन एक्सेस करनी है। तो यहाँ पे ये क्या हो रहा है, यहाँ पे ये मल्टीकास्टिंग हो रही है। और मल्टीकास्टिंग कैसे हो रही है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे जो मतलब जो इन्फॉर्मेशन जा रही है वो सभी पे नहीं जा रही है। तो यहाँ पे कुछ बीच में कोई फिल्टर लगा के कि इन लोगों के पीसी या इन लोगों के डिवाइस के एड्रेस पे ही यहाँ पे वो इन्फॉर्मेशन जाएगी, या इन लोगों के एड्रेस जो है मतलब ये डिवाइस जो है यही डिवाइस को मतलब इस इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर पाएंगी।
तो मल्टीकास्टिंग होती है, मल्टीकास्टिंग जो होती है ग्रुप, एक पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों को यहाँ पे मल्टीकास्टिंग हो रही है, ठीक है ना। ऐसे ही व्हाट्सएप में होता है, व्हाट्सएप में क्या है, एक ग्रुप बन जाता है, ठीक है ना। व्हाट्सएप में हम unicast भी कर सकते हैं, Multicast भी कर सकते हैं। आ, कि एक व्हाट्सएप में हम सौ दो सौ लोगों का ग्रुप बना लेते हैं तो वहाँ पे जो है सौ दो सौ लोग आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। क्योंकि व्हाट्सएप क्या है, व्हाट्सएप एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जहाँ पे लाखों करोड़ों लोग उस पर कनेक्टेड हैं अपने फ़ोन नंबर से, तो फ़ोन उससे कनेक्टेड है। और व्हाट्सएप पे लोग आपस में unicast भी कर सकते हैं वन टू वन, और चाहे तो वहाँ पे वो Multicast भी कर सकते हैं। सौ दो सौ लोगों का ग्रुप वहाँ पे बनाएंगे और वहाँ पे वो आपस में सिर्फ उन पर्टिकुलर लोगों का जि, जिस फ़ोन नंबर से वो कनेक्टेड है उसी नंबर से वो मतलब वो वहाँ पे कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बीच में क्या है, बीच में एक फ़िल्टर लग गया है वहाँ पे। ऐसे टेलीग्राम के ऊपर होता है, टेलीग्राम पे भी यूनिकास्टिंग और मल्टीकास्टिंग होती है। और मल्टीकास्टिंग अगर एग्जांपल देखना है तो आप यूट्यूब के ऊपर देख सकते हैं। यूट्यूब पे अगर आप कोई सब्सक्राइब पे क्लिक करेगा और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करेगा तो यूट्यूब की जो नोटिफिकेशन है वो सिर्फ उन पर्टिकुलर लोगों पर ही जाएगी। यूट्यूब का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जहाँ पे लाखों लोग उसको एक्सेस करते हैं और अपने ईमेल आईडी के थ्रू वहाँ पे लोग जाते हैं। तो यूट्यूब पे से कोई, मैं सपोज मैंने कोई वीडियो गिरूंगा, सपोज मैंने ये वाला वीडियो गिरूंगा, तो जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको नोटिफिकेशन पे क्लिक करा है तो वो इन्फॉर्मेशन जो है, वो नोटिफिकेशन जो है उन्हीं लोगों पर जाएगी। ये नहीं होगा कि वो पूरी तरह सबको broadcast हो जाएगी। तो unicast, Multicast और आपको broadcast के बारे में थोड़ा बहुत आपको समझ में आ गया होगा। Multicast का एक एग्जाम्पल और देखें कि अगर आप किसी से, आप जूम पे अगर आप लोग एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पे जूम एक बहुत बड़ा नेटवर्क है, मतलब कोई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं तो किसी एक सॉफ्टवेयर के थ्रू मतलब करते हैं तो वहाँ पे क्या कुछ पर्टिकुलर ग्रुप के लोग वहाँ पर आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, तो वो भी क्या है, वो भी एक तरह की मल्टीकास्टिंग ही होती है वहाँ भी। तो मल्टीकास्टिंग आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। और अब बात करते हैं दोस्तों ब्रॉडकास्टिंग की। ब्रॉडकास्टिंग में क्या है कि जैसे कि सपोज ये एक डिवाइस है, सपोज ये एक डिवाइस है, ये इन सभी डिवाइसेस को इन्फॉर्मेशन भेजनी है या फिर ये सभी डिवाइसेस आपस में मतलब इस डिवाइस से इन्फॉर्मेशन एक्सेस करनी है। तो यहाँ पे क्या हो रही है, ये ब्रॉडकास्टिंग हो रही है यहाँ पे कि ये डिवाइस है बिना किसी फिल्टर के, मतलब बस यहाँ पे broadcast कर दिया, छोड़ दिया एक तरीके से, ठीक है ना। बीच में कोई चेक नहीं करा कि किसको जा रहा है किसको नहीं जा रहा है, ठीक है ना। तो ब्रॉडकास्टिंग में क्या होता है कि जो पैकेट्स हैं वो फिल्टर नहीं होते हैं बीच में, वो जो है सभी लोगों को broadcast होते हैं एक तरीके से बीच में बिना फिल्टर के। और अगर चाहें तो दूसरे नेटवर्क पे सपोज ये डिवाइस है, इसको इसको ये डाटा जो है इस पूरे नेटवर्क पर यहाँ भेजना है, तो यहाँ पे ये आईपी एड्रेस के थ्रू यहाँ पे जाएगा और ये सभी लोगों को यहाँ पे broadcast हो जाएगा, ठीक है ना। तो ब्रॉडकास्टिंग कुछ इस तरह से यहाँ पे काम करती है। ब्रॉडकास्टिंग में दो तरह की ब्रॉडकास्टिंग होती है, एक होती है यहाँ पे लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग होती है, एक होता है लिमिटेड broadcast और एक होता है डायरेक्ट broadcast. तो broadcast जो है दो तरह की होती हैं, जो हम थोड़ी देर में आगे थोड़ी बार समझने की कोशिश करेंगे। तो लिमिटेड broadcast में क्या होता है, अगर जो broadcast है वो सेम नेटवर्क के ऊपर हो रहा है तो वो लिमिटेड broadcast होता है, मतलब कि ये डिवाइस है और यहाँ पे जो है इस सेम नेटवर्क के ऊपर डाटा को broadcast, पैकेट्स को broadcast कर दिया, तो यहाँ पे हम बोलेंगे लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग हो रही है। और डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग में क्या है कि सपोज सपोज यही डिवाइस मान लेते हैं, ये पास थोड़ी यहाँ पे, तो डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग में क्या होगी कि ये ये नेटवर्क इस नेटवर्क मतलब एक डिवाइस इस नेटवर्क पे है और इसको आईपी एड्रेस के थ्रू यहाँ पे राउटर के थ्रू इस मतलब इस दूसरे दूसरे नेटवर्क पे यहाँ पे हमने broadcast कर दिया इन सभी को।
तो यहाँ पे क्या होता है, ये डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग हो गई, इसको हम बोलेंगे डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है ना। और यहाँ पे हो गई ये लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग, अगर सेम ही नेटवर्क पे अगर हम होगा तो लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये सिंपल सिंपल सा एक टॉपिक है unicast, Multicast और broadcast, तो आपको थोड़ा बहुत इसमें समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा इसे थोड़ी बार समझने की कोशिश करते हैं जल्दी जल्दी। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा इसे समझने की कोशिश करते हैं जल्दी जल्दी। तो ये TheStudyGenius डॉट कॉम की वेबसाइट के ऊपर आप जाकर चेक कर सकते हैं, ये आपका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। दोस्तों यहाँ पे unicast, Multicast और broadcast में एक टॉपिक और यहाँ पे आता है Data Transmission Mode. इसमें सिंप्लेक्स मोड, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स मोड है। और यहाँ पे बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन रहती है कि unicast मतलब unicast, Multicast और broadcast और सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स में बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन रहती है कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। और ये मैं आपको इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि पहले मुझे ये भी थोड़ी कन्फ्यूजन रहती थी कि इनमें क्या डिफरेंस है। तो unicast, Multicast और broadcast जो है ये डिफाइन करते हैं कि एक बार में कितने डिवाइसेस को डाटा सेंड किया जा रहा है। और कम्युनिकेशन मोड में क्या होता है, यानी कि सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स में क्या होता है, यहाँ पे हम डाटा का डायरेक्शन डिफाइन करते हैं, यानी कि डाटा जो है किस डायरेक्शन में वो जा रहा है। सिंप्लेक्स मतलब वो जो डाटा जा रहा है, वो इन्फॉर्मेशन जा रही है वो वन डायरेक्शन में जा रही है। हाफ डुप्लेक्स यानी कि बोथ डायरेक्शन में जा रही है लेकिन one direction at a time जा रही है। और ऐसी फुल डुप्लेक्स में होता है वो both direction at a same time, यानी कि जो डाटा है वो दोनों डायरेक्शन में जा रहा है। तो सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स जो होते हैं वो डाटा का डायरेक्शन डिफाइन करते हैं, यानी कि Transmission Modes की बात हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। और unicast, Multicast और broadcast जो है वो ये डिफाइन करती हैं कि वो डाटा जो है मतलब पैकेट्स जो है वो कितनी डिवाइसेस को सेंड किया जा रहा है। यूनिकास्टिंग हो रही है, मल्टीकास्टिंग हो रही है, ब्रॉडकास्टिंग हो रही है। तो इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको डिफरेंस समझाना चाह रहा था कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्योंकि जब मैं पहले पढ़ता था तो मैं भी इन दोनों में थोड़ा कंफ्यूज रहता था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा आपको समझाने की कोशिश करी है कि क्या पता बहुत से लोग जो है मेरी तरह ही होंगे, बहुत से लोग भी, मैं भी कई बार कंफ्यूज हो जाता हूँ कि जब मैं फर्स्ट टाइम जब हम नेटवर्किंग पढ़ते हैं तो बहुत सी चीज़ों में हम कंफ्यूज बहुत सी चीज़ों में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये क्या है, और बहुत सी चीज़ें जो है दो दो तीन जो है सेम सी लगने लगती हैं, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस हमें बताने की कोशिश करी थी। तो थोड़ा सा समझ लेते हैं यहाँ पर थ्योरी वाइज। यूनिकास्टिंग मैंने आपको बताया कि वन टू वन कम्युनिकेशन होता है। और नेक्स्ट है हमारा Multicast. तो Multicast वही है जो मैंने आपको पहले बताया कि Multicast में क्या होता है, वन टू मैनी, यानी कि जो पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों को वहाँ पे जब हम भेजते हैं तो वहाँ पे Multicast बोलते हैं हम। तो Multicast मतलब Multicast Transmission बोलते हैं, Multicast Transmission या Multicast कम्युनिकेशन हम बोल सकते हैं। तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं यहाँ पे। So if we using the multicast transmission in the local network then a frame contains the unique multicast MAC addresses of an application, protocol और data stream. In multicast transmission, when a device is sent one copy of data, then it delivered to many devices, not delivered to all devices like in broadcast. ठीक है, तो ये हो गया Multicast. और Broadcast में क्या होता है, जो डाटा होता है, जो पैकेट्स होते हैं वो सभी के पास उस पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर सभी के पास पहुंच जाते हैं। और ब्रॉडकास्टिंग यहाँ पे दो तरीके से होती है, लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग होती है, डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग होती है।
और ब्रॉडकास्टिंग अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे केबल टेलीविज़न जो है एक सबसे बड़ा मतलब इसका एग्जांपल है कि जो टीवी होता है वो हमेशा broadcast होता है। टीवी सिग्नल्स जो है वन सोर्स से टू सभी पॉसिबल सोर्स के पास वो पहुँच जाते हैं बिना बीच में कोई फिल्टर हुए हुए। और ब्रॉडकास्टिंग जो है दो तरीके से होती है, एक होती है लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग और एक होती है डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग। लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग में क्या होता है, जो ब्रॉडकास्टिंग हो रही है वो सेम नेटवर्क के ऊपर हो रही है, और अगर ब्रॉडकास्टिंग जो है एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर, मतलब एक डिवाइस जो है दूसरे नेटवर्क पर broadcast कर रही है, मतलब एक जगह से दूसरे नेटवर्क पर ब्रॉडकास्टिंग हो रही है, तो वहाँ पे हम बोलेंगे डायरेक्ट ब्रॉडकास्टिंग। दोस्तों I hope आपको थोड़ा बहुत इसमें समझ में आ गया होगा। ये जो पूरा आर्टिकल है आप the study genius dot com पर आप जाके चेक कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। तो thank you दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया या आपको थोड़ा सा भी इसमें समझ में आया तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आप चाहें तो मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँ। Thank you दोस्तों।